अगर आपने स्क्रीन पर ध्यान दिया तो आपने ऑब्जर्व किया होगा कि जब मैं पेपर पर ऊपर से हवा ब्लो कर रहा था तो पेपर नीचे जाने की जगह ऊपर उठ रहा था। उसी तरीके से जब दो कागज के बीच में मैं हवा ब्लो कर रहा था तो वो दोनों सेपरेट होने की जगह नजदीक आते जा रहे थे, पास-पास आते जा रहे थे। इसके पीछे क्या लॉजिक है, इसके पीछे क्या साइंस है, इसके पीछे क्या physics है, आज इन्हीं सब के बारे में हम बात करने वाले हैं। यहीं अगर मैं आपको ये बताता हूँ कि जब बहुत तेज हवा चलती है, टीन शेड उड़ जाते हैं, रूफ टॉप उड़ जाते हैं, उनके पीछे जो लॉजिक है वो सेम लॉजिक है। वहीं अगर मैं आपको ये भी बताऊं कि जब प्लेन उड़ता है तो उसके ऊपर उड़ने के पीछे जो लॉजिक है वो भी सेम है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात और इंटरेस्टिंग बात कि ball को SWING जब करवाया जाता है तो उसके पीछे का साइंस भी वही है। आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं bernoulli's equation के कुछ इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग एप्लीकेशंस। Bernoulli's equation के बारे में आप लोग जानते ही होंगे, फ्लूइड का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, चाहे आप jee की प्रिपरेशन कर रहे हो या neet की। तो ये video देखने के बाद, ये एप्लीकेशन समझने के बाद, bernoulli's equation से इनका रिलेशन देखने के बाद आपको इस टॉपिक में और ज़्यादा इंटरेस्ट आ जाएगा, इसके लिए आपकी क्यूरियोसिटी और बढ़ जाएगी। तो जब आप इस टॉपिक को डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको ये बड़ा ही आसान और इंटरेस्टिंग लगने वाला है। तो चलिए बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। इन एप्लीकेशंस को समझने से पहले सबसे पहले bernoulli's equation क्या है, कौन सी है, उसे ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं। बर्नौली इक्वेशन जो है फ्लूइड्स के लिए एप्लीकेबल होती है। फ्लूइड्स में आपके गैस और लिक्विड दोनों आ जाते हैं और बर्नौली इक्वेशन में असल में क्या हो रहा है, एनर्जी कंजर्वेशन हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं। देखिए इसे इस तरीके से हम समझ सकते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर हमारे पास एक फ्लूइड फ्लो हो रहा है और यहाँ पर दो पॉइंट्स हमने लिए हुए हैं और दोनों पॉइंट्स जो हैं उनका हाइट अगर हम रेफरेंस लेवल से देखें तो एक का हाइट h1 है, एक का हाइट h2 है और एक पॉइंट पर वेलोसिटी फ्लूइड का v1 है और दूसरे पॉइंट पर वेलोसिटी v2 हो रहा है। पर तो बर्नौली इक्वेशन यहाँ पर क्या कह रहा है आपका, P plus half rho V square plus rho G H is equal to constant. यानी कि यहाँ पर तीन टाइप के एनर्जी की बात हो रही है। P यहाँ पर प्रेशर को बता रहा है, किसी भी एक पॉइंट पर फ्लूइड के प्रेशर को, प्रेशर एनर्जी ये हो गया। दूसरा यहाँ पर है हाफ रो वी स्क्वायर, जो कि हाफ एम वी स्क्वायर जो काइनेटिक एनर्जी होता है उसी से बना है, तो ये kinetic energy per unit volume को डिफाइन कर रहा है, जहां रो डेंसिटी है और वी किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर उस फ्लूइड का स्पीड या वेलोसिटी है। इसी तरह से जो लास्ट टर्म है यहाँ पर, जिस तरह से एम जी एच होता है वैसे यहाँ पर टर्म है हमारे पास रो जी एच, तो ये है आपका potential energy per unit volume. तो यहाँ पर तीनों तरह के एनर्जी है और तीनों एनर्जी का जो सम है वो कांस्टेंट है, यानी कि यहाँ एनर्जी कंजर्व हो रही है। तो इस बेसिस पर अगर इन दोनों पॉइंट्स के बीच में हम ये कंजर्वेशन अप्लाई करें तो यहाँ से इक्वेशन हमें मिलता है P one plus half rho V one square.
plus rho g H one is equal to P two plus half rho V two square plus rho g H two. तो यानी कि दोनों पॉइंट की जो एनर्जीज है वो कांस्टेंट बनी हुई है फॉर द फ्लूइड, ये कहना चाह रहा है, और इसी को बर्नौली इक्वेशन कहा जा रहा है। तो बर्नौली इक्वेशन का एप्लीकेशन समझने से पहले बर्नौली इक्वेशन क्या है वो हमने ब्रीफली देख लिया है। अब इसमें एक कंडीशन और हम अप्लाई करते हैं। कंडीशन हम क्या अप्लाई कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि अगर ये दोनों जो हाइट लेवल थे वो ऑलमोस्ट इक्वल हो जाए, यानी रेफरेंस से दोनों पॉइंट जो है वो ऑलमोस्ट सिमिलर हाइट पर हो, एच वन और एच टू ऑलमोस्ट सिमिलर हो जाए, तो rho g H one is equal to rho g H two हो जाएगा, क्योंकि डेंसिटी तो दोनों के लिए, दोनों पॉइंट्स के लिए लिक्विड की डेंसिटी या फ्लूइड की डेंसिटी सेम है। तो यहां से हमारे पास जो टर्म बचेगा वो क्या होगा, P one plus half rho V one square is equal to P two plus half rho V two square. अब यहां से जो है हम कुछ कंक्लूजन निकाल सकते हैं। क्या कंक्लूजन हम यहां से निकाल सकते हैं, आप देखें। अब मैं कह रहा हूं यहां पर कि अगर वी वन बड़ा हो गया वी टू से, वी वन अगर बड़ा हो जाता है वी टू से, तो ऑब्वियसली पी टू को बड़ा होना पड़ेगा पी वन से। इसी तरह से अगर वी वन जो है वो छोटा हो जाता है वी टू से, तो यहां पर पी वन को बड़ा होना पड़ेगा पी टू से, टू सेटिस्फाई दिस इक्वेशन। कौन सी इक्वेशन? ये हमारा जो bernoulli's equation है। तो यहां से हमारे पास सीधा सीधा एक रिजल्ट निकल करके आ जाता है कि हम बात कर रहे हैं एक फ्लूइड फ्लो में दो पर्टिकुलर पॉइंट्स की जो कि ऑलमोस्ट सिमिलर हाइट पर है, तो उन दोनों पर्टिकुलर पॉइंट में अगर किसी एक पॉइंट पर स्पीड कंपैरेटिवली ज्यादा है, वेलोसिटी कंपैरेटिवली ज्यादा है, तो वहां प्रेशर कम होगा। इसी तरह से स्पीड कंपैरेटिवली कम है तो वहां पर प्रेशर दूसरे पॉइंट के कंपैरिजन में ज्यादा होगा। तो यहां से हमारा जो टेक अवे होने वाला है वो यही है जो यहां पर आपको डिजाइन बना के बताया हुआ है, greater the speed lesser the pressure and lesser the speed greater the pressure. तो बस यही आपका पूरा लब्बो लुबाब है, पूरा कंक्लूजन है, पूरा क्रक्स है अगर हम बात करें bernoulli's equation का, और इसी पर बेस्ड सारे एप्लीकेशन हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात कर लेते हैं एक सिंपल से एप्लीकेशन की जो कि है ब्लोइंग ऑफ द रूफ। तो आपने कई बार वीडियोस में देखा होगा, न्यूज चैनल्स में देखा होगा कि बहुत तेज जब हवाएं चलती है, तूफान आते हैं, तो कच्चे घरों की छत जो है वो उड़ जाती है। तो ऐसा किस कारण होता है, बर्नौली का इसके साथ में क्या रिलेशन है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक ये प्यारा सा घर है, छोटा सा घर है, इस घर के ऊपर रूफ है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि ये रूफ सीमेंटेड नहीं है, ये टिन शेड की है या प्लास्टिक की है, इस तरह की रूफ है ये, या कच्चा ये घर है तो वहां पर इस तरह का एक टेम्परेरी रूफ है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर बहुत तेज हवाएं चल रही है, ठीक है। तो ये बहुत तेज यहाँ पर हवाएं चल रही है।
तो इन हवाओं के चलने की वजह से क्या हो रहा है कि जो रूफ के कांटेक्ट में ये जो एयर फ्लो है वहां पर स्पीड बहुत ज्यादा है, और इसी को अगर हम कंपैरेटिवली देखें रूफ के जो नीचे वाला जो लेवल है यानी कि इनसाइड the house जो है वहां पर एयर फ्लो का स्पीड कम होगा और रूफ टॉप पे जो होगा स्पीड काफी ज्यादा होगा। ये चीज बिल्कुल बेसिक है, ये हम आराम से समझ सकते हैं कि ऊपर से जो हवाएं निकल रही है, जो एयर फ्लो हो रहा है वो काफी स्पीड से हो रहा है, और नीचे यानी कि रूफ के एग्जैक्टली नीचे की सरफेस पर देखा जाए यानी कि जो घर के अंदर वाली सरफेस है वहां पर एयर फ्लो काफी कम होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एयर फ्लो का जो डिफरेंस है, स्पीड का जो डिफरेंस है, उसकी वजह से प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। और आप देख सकते हैं कि P in and P out यानी कि अंदर जो प्रेशर है और बाहर जो प्रेशर है उसमें डिफरेंस होगा, और वो डिफरेंस इस तरह से हम बता सकते हैं क्योंकि अंदर की तरफ जो एयर फ्लो है वो कम है, बाहर की तरफ एयर फ्लो का स्पीड काफी ज्यादा है। इस वजह से हम कह सकते हैं कि जो प्रेशर होगा अंदर ज्यादा हो जाएगा in comparison to the pressure outside. तो बाहर की तरफ प्रेशर कम हो गया और अंदर प्रेशर ज्यादा है, तो इसी वजह से क्या होगा, ये जो छत है, ये जो रूफ है वो उड़ जाएगा, नीचे से ऊपर की तरफ नेट फोर्स लगेगा और इस तरह से ये उखड़ जाएगा और ये फिर निकल जाएगा हवा के साथ। तो ये बिल्कुल सिंपल सा यहाँ पर एप्लीकेशन हमने देख लिया और ये चीज आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। इसी के साथ यहाँ पर मैं दूसरा एग्जांपल लेता हूं जिसमें हम बात करेंगे lift on the wings of airplane. आपने देखे होंगे कि एरोप्लेन जो होता है टेक ऑफ करने से पहले रनवे पर वो दौड़ लगाता है काफी, ठीक है, उसके बाद वो उड़ने लगता है। और आपने देखा होगा कि एरोप्लेन जो होता है उसके विंग्स होते हैं, ठीक है, लंबे लंबे जो बाहर विंग्स निकले रहते हैं तो विंग्स होते हैं, तो उन विंग्स का कुछ एक सर्टेन शेप होता है। तो हम यहाँ समझेंगे कि बर्नौली का क्या एप्लीकेशन है प्लेन को उड़ाने में, किस तरह से वो हेल्प करता है कि प्लेन जो है वो हवा में उड़ पा रहा है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये हमने एक विंग लिया है, ठीक है, विंग का स्ट्रक्चर लिया है। यहाँ पर ये जो विंग है इसका जो सर्टेन शेप है उसकी वजह से क्या होगा कि ये एयर फ्लो जो है ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो विंग के ऊपर से एयर फ्लो गुजरेगा और विंग के नीचे से एयर फ्लो गुजरेगा। अब आप देख सकते हैं कि एयर फ्लो ऊपर से और नीचे से जो गुजर रहा है विंग के एंड में जाकर के वो मर्ज हो जा रहा है, और ऊपर वाले सरफेस का लेंथ ज्यादा है विंग के ऊपर और नीचे वाले का कम है, तो ज्यादा लेंथ कवर करना है तो एयर स्पीड ज्यादा होगा। तो ये जो इसका शेप होता है इसी की वजह से क्या होता है कि विंग के ऊपर जो एयर फ्लो का स्पीड है वो नीचे वाले एयर फ्लो के कंपैरिजन में काफी बढ़ जाता है। जो ये रेड लाइंस आपको नजर आ रहे हैं जिनसे एयर फ्लो शो किया हुआ है, तो वो ये जो ब्लू लाइंस हैं उनके कंपैरिजन में काफी स्पीड से जा रहा है। तो यहाँ पर हम चीज देख सकते हैं कि फास्ट मूविंग एयर है विंग के ऊपर और स्लो मूविंग एयर है विंग के नीचे, और फास्ट मूविंग एयर और स्लो मूविंग एयर, इनकी वजह से क्या होता है, प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होता है। तो जहां पर स्पीड ज्यादा है, फास्ट मूव कर रहा है, वहां का प्रेशर तो हो गया कम, और जहां स्पीड है कम वहां का प्रेशर हो गया ज्यादा, यानी कि नीचे प्रेशर ज्यादा है ऊपर प्रेशर कम है, तो ओवरऑल इस प्लेन को लिफ्ट मिलता है ऊपर की तरफ। चूंकि प्लेन में इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं उसके उड़ने के लिए, बट हम बर्नौलीज एप्लीकेशन समझ रहे हैं तो उससे रिलेटेड एप्लीकेशन यहाँ पर मैंने आपको बताया है, और ये एक बहुत मेजर फैक्टर है प्लेन को ऊपर उठाने के लिए। और हेलीकॉप्टर में भी कुछ इसी तरह का सिस्टम होता है, वहां पर विंग्स नहीं होते, वहां पर ब्लेड्स होती हैं जो कि रोटेट करती हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट वहां भी यही काम करता है कि जो नीचे वाला एयर फ्लो है वो ऊपर वाले एयर फ्लो के कंपैरिजन में स्लो हो जाता है और नीचे प्रेशर ऊपर के कंपैरिजन में ज्यादा हो जाता है और हेलीकॉप्टर लिफ्ट होने लगता है। तो I hope यहां तक आपको अच्छे से चमका होगा। इसके अलावा भी एक एग्जाम्पल की मैं यहाँ पर बात करूंगा। जब भी हम fluid dynamics पढ़ते हैं तो वहां पर ये एग्जाम्पल आपको जरूर देखने को मिलता है, और ये एग्जाम्पल है वाटर स्प्रेयर का या paint sprayer के नाम से ये होता है, या जेट स्प्रेयर इसको हम बोल सकते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर क्या है, एक लिक्विड कंटेनर है, ठीक है, और लिक्विड कंटेनर जो है वो कनेक्टेड है किससे, एक सिरिंज टाइप का स्ट्रक्चर है जिसमें एक पिस्टन है। इस पिस्टन को पुश करते हुए आगे बढ़ाया जा सकता है और नोजल यहाँ पर दिया हुआ है जिसके थ्रू स्प्रे होता है ये लिक्विड। तो यहाँ पर लिक्विड कंटेनर जो है आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है एक ट्यूब भी कनेक्ट की हुई है, मेटल ट्यूब जिसको कहा जा रहा है। ये ट्यूब क्या करती है, इस ट्यूब के थ्रू जो है ये जो लिक्विड सरफेस है ये एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में रहता है और लिक्विड सरफेस पर atmospheric pressure P naught maintain है। अब क्या हो रहा है कि ऊपर वाली जो सरफेस आप देखेंगे जहां पर सिरिंज है, ये देख पा रहे हैं आप, तो जब पिस्टन को प्रेस किया जाएगा तो प्रेस करने की वजह से क्या होगा कि पिस्टन के आगे जो एयर पार्टिकल है वहां पर स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी उन पार्टिकल्स की, और स्पीड बढ़ जाएगी तो कंपैरेटिवली क्या होगा, प्रेशर कम हो जाएगा। और हम जानते हैं कि फ्लूइड जो है high pressure to low pressure flow करता है, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर बना हुआ है at the surface of the liquid और ऊपर जो है प्रेशर कम हो गया कंपैरेटिवली, तो लिक्विड जो है यहां से कंटेनर से फ्लो करने लगेगा ऊपर की ट्यूब में, और स्पीड से जब हम पिस्टन को प्रेस कर रहे हैं तो वो स्प्रे की फॉर्म में बाहर आने लगेगा। तो ये भी बर्नौली का एक स्टैंडर्ड एप्लीकेशन है।
यहाँ पेपर के ऊपर फूंकने पर ऊपर की तरफ की हवा की स्पीड ज़्यादा हो जाती है और उस वजह से ऊपर प्रेशर कम हो जाता है और कंपैरेटिवली नीचे प्रेशर ज़्यादा होता है, जिस कारण पेपर ऊपर की तरफ उठने लगता है। दोनों पेपर्स के बीच में एयर ब्लो करने पर उनके बीच में एयर का स्पीड काफ़ी ज़्यादा हो जाता है और उसकी वजह से प्रेशर काफ़ी कम हो जाता है और बाहर प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, इस वजह से दोनों पेपर पास आने लगते हैं।
तो अब आ जाते हैं हम इस video के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे, जहां पर हम बात करेंगे SWING. स्विंगिंग किसे कहा जाता है, कब हम बोलते हैं कि ball SWING हुआ। देखिए, क्रिकेट आप देखते होंगे, कमेंटेटर्स हमेशा बोलते रहते हैं कि यहाँ पर इन SWING कराया बॉलर ने, आउट SWING कराया बॉलर ने। तो SWING असल में होता क्या है, जब भी गेंद हवा में लहराती है, किसी एक सर्टेन डायरेक्शन में जाते हुए अपनी डायरेक्शन को बदल देती है, दिशा बदल देती है, हवा में घूमती है, लहराती है, उसे ही SWING बोला जाता है कि ball SWING कर रही है। अब ball SWING क्यों करती है, इसके पीछे क्या लॉजिक है, इसको हम समझते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। ball SWING कैसे होता है ये समझने से पहले हमें ये जानना चाहिए कि ball का स्ट्रक्चर क्या होता है। कॉक का स्फीयर होता है, सॉलिड स्फीयर, उसके ऊपर लेदर जो है वो चढ़ाया जाता है और लेदर क्या होता है, दो हेमीस्फेरिकल शेप्स में होता है और उसे सिलाई करके बांध दिया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि ये ball के बीच में जो सिलाई होती है, जो धागा होता है, वो इसी कारण से होता है जो लेदर को उसमें बांध करके रखता है, और इस सिलाई को कहा जाता है सीम, और ये सीम ही वो है जिसकी वजह से SWING होता है। तो देखते हैं कि किस तरह से SWING होता है। SWING अलग-अलग टाइप का होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं conventional swing की। तो conventional swing जो होता है, इसमें क्या होता है कि बॉलर जो है ball को किसी एक सर्टेन एंगल पर पकड़ के रखता है, कुछ इस तरीके से। तो ball किसी एक सर्टेन एंगल पर होती है। अगर बॉलर को आउट SWING करना है तो ball बैट्समैन से बाहर की तरफ वो एंगल करके रखता है, और अगर इन SWING करना है तो बैट्समैन की तरफ एंगल करके रखता है। तो यहां पर जो आपको नजर आ रहा है, यहां पर अगर बैट्समैन राइट हैंडर है तो ये बेसिकली आउट SWING पोजीशन है ball की, ठीक है। तो इस तरीके से होता है। अब यहाँ पर क्या होता है कि ball का यहाँ पर डायरेक्शन आपको दिखाया हुआ है कि किस डायरेक्शन में ball मूव करेगा। तो ये एयर को चीरते हुए, हवा को चीरते हुए ये ball जाएगा काफी स्पीड से। तो एयर फ्लो जो है वो यहाँ पर फिर से डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा दो पार्ट्स में। अब आप देख सकते हैं कि जैसे ही एयर इससे टकरा रही है ball से, तो ये एयर कहां पर टकरा रही है, इसके स्मूथ पार्ट पर टकरा रही है। स्मूथ पार्ट पर टकरा रही है तो क्या होता है कि जो राइट वाला साइड है यहाँ पर, उसके थ्रू जो फ्लो, फ्लो होगा एयर का वो लेमिनार फ्लो हो जाएगा, और जो लेफ्ट वाला पार्ट है उसके थ्रू जो फ्लो होने लगेगा वो किसके थ्रू जाएगा, इस सीम के थ्रू जाएगा। और इस सीम की वजह से, क्योंकि सीम यहां पर क्या है, अनइवन सरफेस क्रिएट कर रही है, तो ये सीम की वजह से वहां पर एयर का फ्लो टर्बुलेंट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं कि एक साइड स्मूथ था तो लेमिनार फ्लो हो गया एयर का, और दूसरी साइड सीम की वजह से, चूंकि सीम ने रफनेस वहां पर प्रोवाइड की, उबड़ खाबड़ सरफेस प्रोवाइड की इन सिंपल लैंग्वेज, तो उसकी वजह से वहां पर टर्बुलेंट फ्लो क्रिएट हो गया। और यहां पर इस लेमिनार और टर्बुलेंट फ्लो की वजह से एक प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हो जाता है जो कि इस ball को मूव करवाता है एक साइड से दूसरी साइड में, और हम कहते हैं कि ball SWING हुआ। देखिए, अगर आप टर्बुलेंट फ्लो और लेमिनार फ्लो को रिलेट करना चाहते हैं बर्नौली से, तो हम कुछ इस तरीके से इसे रिलेट कर सकते हैं।
रेनॉल्ड्स नंबर आप सभी ने सुना होगा, अगर फ्लूइड्स आपने पढ़ा है तो। रेनॉल्ड्स नंबर बेसिकली क्या होता है, ये बताता है फ्लो के बारे में कि फ्लो किस तरह का है। रेनॉल्ड्स नंबर का रेंज होता है कि अगर 2000 से कम है रेनॉल्ड्स नंबर तो लेमिनार फ्लो होगा, और अगर 4000 से ज्यादा हो गया तो क्या होगा, टर्बुलेंट फ्लो होगा। और जो रेनॉल्ड्स नंबर है ये वेलोसिटी ऑफ द फ्लूइड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो सिंपली यहां से एक कंक्लूजन हम निकाल सकते हैं कि अगर लेमिनार फ्लो है तो रेनॉल्ड्स नंबर कम होगा और Reynolds number is proportional to velocity, तो वेलोसिटी भी कम होगी। और टर्बुलेंट फ्लो है तो रेनॉल्ड्स नंबर ज्यादा होगा और वेलोसिटी भी ज्यादा होगी। तो फिर से आ जाते हैं इसी बात पर कि एक साइड है टर्बुलेंट फ्लो, एक साइड है हमारा लेमिनार फ्लो। लेमिनार फ्लो है तो स्पीड वहां कम होगा, स्पीड कम होगा तो प्रेशर ज्यादा होगा, और टर्बुलेंट फ्लो है स्पीड ज्यादा होगा, स्पीड ज्यादा है तो प्रेशर कम होगा। तो सिंपली हम कह सकते हैं कि P1 is greater than P2, और यहां पर नेट फोर्स जो है वो लगेगा आपका टुवर्ड्स दी लेफ्ट डायरेक्शन, यानी कि जिस डायरेक्शन में ball का सीम है उस डायरेक्शन में ball मूव करने लगेगी। यानी कि राइट हैंड बैट्समैन अगर यहां पर होगा सामने तो उसके लिए आउट स्विंगर ये हो जाएगा, और लेफ्ट हैंड बैट्समैन होगा तो उसके लिए इन स्विंगर हो जाएगा। इतनी चीज यहां से आपको आई होप क्लियर हो गई होगी। तो यहां पर इस सीम की वजह से टर्बुलेंट और लेमिनार फ्लो में एयर फ्लो डिस्ट्रीब्यूट हुआ और उसी की वजह से यहां पर प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हुआ और उसी की वजह से ball ने मूव किया, SWING किया। तो ये बात हो गई conventional swing की। अब हम बात करते हैं दूसरे टाइप के SWING की। लेट सेवेंटीज और एटीज के दौर में क्या हुआ कि पाकिस्तानी बॉलर्स कुछ अलग तरह का SWING करने लगे। अलग तरह का मतलब बिल्कुल अपोजिट, कि वो ball का एंगल आउट स्विंगर की तरह रखते थे, बाहर की तरफ रखते थे, लेकिन ball इन SWING हो रहा था, और इसे कहा गया reverse swing. तो सारे बैट्समैन, सारी टीम्स, सभी लोग परेशान थे कि ये आखिर हो क्या रहा है, चक्कर क्या है कि पाकिस्तानी बॉलर्स जो हैं ये क्या मतलब कोई जादू टोना कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, या इन्होंने जो है साइंस को ही धोखा दे दिया है, ये हो क्या रहा है। तो नासा के एक काफी फेमस साइंटिस्ट हैं जिनका नाम है रविंद्र मेहता, उन्होंने काफी रिसर्च किया इसके बारे में, जो कि एरोडायनामिक्स एक्सपर्ट भी हैं। तो उन्होंने बहुत सिंपल तरीके से एक्सप्लेन किया कि ये reverse swing के पीछे का साइंस क्या है। लेट सेवेंटीज में सरफराज नवाज नाम के पाकिस्तानी बॉलर थे जिन्होंने सबसे पहले reverse swing जो है डिस्कवर किया, इंट्रोड्यूस किया एट इंटरनेशनल लेवल। उसके बाद उन्होंने ये वाली जो टेक्निक है ये फॉरवर्ड करी इमरान खान को, जी हाँ, जो हमारे पड़ोस में आजकल प्राइम मिनिस्टर लगे हैं। फिर ये लेगेसी आगे ट्रांसफर हुई टू वकार यूनुस एंड वसीम अकरम। तो इन लोगों ने इस SWING का, reverse swing का काफी इस्तेमाल किया और बाद में फिर सारे जो क्रिकेटर्स हैं, बॉलर्स हैं, उन्होंने ये चीज सीख ली। हम ये समझने वाले हैं कि reverse swing के पीछे का साइंस क्या होता है।
देखिए, reverse SWING के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि ball पुराना होना चाहिए। reverse SWING हमेशा पुराने ball से किया जाता है। तो एक पुराना ball यहाँ पर आपको दिखा रहा हूं मैं। अब इसमें reverse SWING किस तरह से काम करेगा, आप देख सकते हैं कि एंगल जो हमने लिया हुआ है वो इस तरह से लिया हुआ है कि अगर राइट हैंड बैट्समैन है तो उसके लिए आउट SWING ये होना चाहिए, conventional swing की अगर बात करें तो reverse SWING में यहाँ पर क्या डिफरेंट हो रहा है, तो ये क्या है, पुराना ball है, ball रफ हो चुका है, तो जब एयर फ्लो यहाँ पर आ रहा है, आप देख सकते हैं डायरेक्शन ऑफ मोशन और एयर फ्लो, तो एयर को काटते हुए ये जब ball जा रही है तो एयर जब टकरा रही है तो unlike the conventional swing rough surface पर ये टकरा रही है, तो रफ सरफेस पर टकराते ही इसका फ्लो ऑलरेडी टर्बुलेंट हो जाता है। राइट साइड में यहाँ पर क्या है कि एयर फ्लो टर्बुलेंट हो रहा है और टर्बुलेंट फ्लो ही फॉलो होता है, लेकिन लेफ्ट साइड में आप देखें कि यहाँ पर सीम है, तो टर्बुलेंट फ्लो जो है वो सीम से टकराने के बाद असल में क्या होता है कि ये सीम एक अपोजिट इफेक्ट क्रिएट करती है और उस टर्बुलेंस को थोड़ा सा कम कर देती है, जो कि conventional swing में ये सीम क्या कर रही थी, टर्बुलेंस बढ़ा रही थी फ्लो का, फ्लूइड फ्लो का, एयर फ्लो का, लेकिन यहाँ पर अपोजिट रिएक्शन हो रहा है क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी रफ सरफेस से टकराकर एयर टर्बुलेंट हो चुकी थी, तो ये सीम उस टर्बुलेंस को थोड़ा कम कर देती है। तो उसकी वजह से यहाँ पर क्या होता है कि लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं इस एग्जाम्पल में, इस डायग्राम में कि लेफ्ट साइड में टर्बुलेंस कम हो चुका है और राइट साइड में चूंकि कोई सीम नहीं था, किसी तरह का कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं आया, तो रफ सरफेस की वजह से जो टर्बुलेंस क्रिएट हुआ था वो मेंटेन रहता है। तो राइट साइड में टर्बुलेंस ज्यादा है, लेफ्ट साइड में टर्बुलेंस कम है। तो अब वापस से हम देख सकते हैं कि जो टर्बुलेंस का डिफरेंस आया है उसकी वजह से यहाँ वेलोसिटीज में, एयर फ्लो में डिफरेंस होगा और उसी की वजह से यहाँ प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होगा। तो जहां लेस टर्बुलेंट है वहां स्पीड कम होगी, प्रेशर ज्यादा होगा, जहां मोर टर्बुलेंट है वहां पर स्पीड ज्यादा होगी, प्रेशर कम होगा। तो इसी वजह से हम देख सकते हैं कि यहाँ पर प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा और आपका P2 P1 से ज्यादा होगा और ये ball मूव करेगी टुवर्ड्स राइट डायरेक्शन, यानी कि एंगल हमने रखा था इस ball का like an outswinger for a right-handed batsman, but actually this ball would move like an in-swinger. तो ये आपका हो गया है reverse SWING. तो इसीलिए इसको reverse SWING कहा जाता है क्योंकि conventional swing के रूल्स को ये अबेंडन कर रही है और उसके बिल्कुल अपोजिट ये मूव कर रही है, तो इसीलिए इसे reverse SWING कहा जा रहा है। क्रिकेटर्स जो होते हैं वो ज्यादातर क्या कर रहे होते हैं कि ball को घिसते रहते हैं। अब तो सलाइवा बैन हो गया due to COVID nineteen, but otherwise you would see कि प्लेयर्स जो हैं टेस्ट मैच में आप देखेंगे तो उनका पूरा जो जर्सी है, जो पूरा उनका लोअर है वो पूरा रेड हो जाता था क्योंकि रेड ball होता है टेस्ट क्रिकेट में, तो उसको वो सलाइवा लगा लगा, थूक लगा लगा के घिसते रहते थे। तो वो घिस क्यों रहे हैं ball को, वो करना क्या चाह रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि ball को एक साइड शाइनी सरफेस मेंटेन किया जाए और एक साइड ball रफ हो जाए।
इसका क्या लॉजिक है, इसको समझते हैं। यहाँ पर फिर से बात करते हैं reverse SWING की ही। तो reverse SWING करवाने के लिए अगर ये चीज की जाएगी कि ball का एक साइड रफ रखा जाए और दूसरा साइड जो है स्मूथ मेंटेन किया जाए, शाइनी मेंटेन किया जाए in comparison to the other side, तो आपको reverse SWING और बेहतरीन मिलेगा। किस तरीके से आप देख सकते हैं। तो सेम लॉजिक, एयर को काटते हुए ये ball जा रहा है, अब ये रफ सरफेस से टकराया, आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड जो है स्मूथ सरफेस है और राइट साइड जो है रफ सरफेस है। तो टकराया एयर फ्लो किसके साथ में, रफ सरफेस के साथ में, टर्बुलेंट फ्लो यहाँ होना चाहिए। राइट साइड में रफ है तो टर्बुलेंट फ्लो वहां पर होगा throughout this right surface, but left side में क्या हुआ, सीम की वजह से टर्बुलेंस थोड़ा कम हो गया। अब यहां पर देखें आपकी लेफ्ट साइड में क्या है, सीम की वजह से टर्बुलेंस कम हुआ और साथ ही साथ शाइन भी मेंटेन किया हुआ था, तो इसकी वजह से टर्बुलेंस और कम हुआ। तो कंपैरेटिवली अब देखेंगे तो ज्यादा डिफरेंस आ गया है एयर फ्लो में। राइट हैंड साइड में तो टर्बुलेंट फ्लो मेंटेन रहा, लेकिन लेफ्ट साइड में टर्बुलेंट फ्लो काफी कम हो गया है comparative to the right side, और इसीलिए प्रेशर डिफरेंस अब ज्यादा मेंटेन हुआ। इसी की वजह से अब reverse SWING और अच्छा मिल पाएगा in comparison to the last case जहां दोनों साइड्स रफ थे। जब दोनों साइड्स रफ होंगे तब भी reverse SWING मिलेगा, लेकिन अगर एक साइड को शाइनियर मेंटेन किया जाएगा कंपैरेटिव टू the other side तो ज्यादा यहां पर reverse SWING देखने को मिलेगा। इसके बाद एक और चीज यहां पर आ जाती है जिसे हम कहते हैं contrast swing. अब ये contrast swing क्या होता है, देखिए ये जो शाइन को मेंटेन करना है एक साइड और एक साइड रफ को मेंटेन करना है, उसी का यूटिलाइजेशन करते हुए यहाँ पर contrast swing होता है। देखिए जो conventional swing होता है वो जनरली आपको नई ball से मिलता है, क्योंकि नई ball पर जो एयर फ्लो टकराएगा तो वो सीम की वजह से एक साइड टर्बुलेंट और दूसरी साइड जो है लेमिनार मेंटेन रहता है। लेकिन यहां पर ball जब पुरानी हो जाती है तो उसका एक साइड रफ मेंटेन करके एक साइड शाइनी मेंटेन करके contrast swing का यूज किया जाता है। नई ball को अगर आप बिल्कुल सीम की डायरेक्शन में फेंकेंगे बिना किसी एंगल के तो कोई SWING नहीं मिलना चाहिए, कोई SWING नहीं मिलेगा। वहीं contrast swing में क्या होता है कि बिल्कुल सीम को स्ट्रेट रख करके भी अगर ball फेंका जाए तो SWING मिलता है। क्यों? क्योंकि एक साइड हमने रफ मेंटेन किया हुआ और एक साइड शाइनी। तो यहां पर भी वही कॉन्सेप्ट हम देखते हैं कि एयर जब इससे टकरा रही है तो एयर को चीरते हुए ये ball जा रही है, तो ये एयर जो है बिल्कुल मिड में सीम पर टकराई, तो सीम पर टकराने की वजह से क्या हो जाएगी, टर्बुलेंट ये हो जाएगा एयर फ्लो और दोनों साइड टर्बुलेंट फ्लो जाएगा। लेकिन एक साइड चूंकि शाइनियर सरफेस है, एक साइड रफ सरफेस है कंपैरेटिवली, तो रफ सरफेस पर टर्बुलेंस ज्यादा डेवलप होगा और शाइनियर साइड पर जो कंपैरेटिवली कम रफ साइड है, लेस रफ साइड है, वहां पर टर्बुलेंस कम होगा, वहां पर जो फ्लो होगा वो लेस टर्बुलेंट होगा, और लेस टर्बुलेंट होगा यानी कि स्पीड कम होगी, स्पीड कम होगी प्रेशर ज्यादा होगा उस साइड और अपोजिट साइड पे प्रेशर कम होगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि P2 is greater than P1, तो ये ball मूव करेगी टुवर्ड्स द रफ साइड। तो अगर यहां पर नई ball होगी उसे सीम को सीधा रख के आप ball करवाएंगे तो वहां पर आप देखेंगे कि कोई SWING नहीं मिलेगा। लेकिन अगर एक साइड रफ है, एक साइड स्मूथ है और सीम के थ्रू आप ball यहाँ पर करवा रहे हैं तो आप देखेंगे कि it would move towards the rough side, तो यहाँ पर भी SWING मिलेगा। This is called the contrast swing. तो ये थी सारी SWING की कहानी। आपने देखा है यहाँ पर कि किस तरह से हम ball को SWING करवा सकते हैं, उसके पीछे का साइंस क्या है। यहाँ पर इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं कि SWING कब होगी कब नहीं होगी, वेदर कंडीशंस कैसी है, पिच कैसी है। लेकिन यहाँ पर हम क्रिकेट का एनालिसिस करने नहीं बैठे हैं, यहाँ पर हम बात कर रहे थे सिर्फ हमारे bernoulli's equation की कि उसका एप्लीकेशन जो है वो हम यहाँ पर किस तरह से रिलेट कर सकते हैं। तो इस टॉपिक को आसान बनाने के लिए, इंटरेस्टिंग बनाने के लिए और आपको इसके लिए और ज्यादा क्यूरियस बनाने के लिए ये video मैं लेकर के आया था और इसमें आपको काफी सारी इंफॉर्मेशन भी मिली होगी। तो आज का ये video यहीं तक रखते हैं, मुलाकात होगी फिर किसी और video में। ये video अगर आपको पसंद आया है तो चैनल को प्लीज शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और video को लाइक कर दीजिए। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपका सपोर्ट, क्योंकि सब्सक्राइब आप लोग करते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलता है और इसी तरह के और इंटरेस्टिंग video बनाने के लिए हम लोग और ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।